हॉलीवुड डायरेक्टर क्रिस्टोफर नोलन की film oppenheimer दुनिया भर में धूम मचा रही है। इसके एक सीन को छोड़ दे तो पूरी कहानी दर्शकों को आकर्षित कर रही है। रॉबर्ट जे oppenheimer बने सिलियन मर्फी की एक्टिंग और डायलॉग डिलीवरी पूरी film में चार चांद लगा रही है। Kangana Ranaut ने हाल ही में film देखी और इसके बाद इसका रिव्यू भी किया। इसके साथ ही उन्होंने Bhagavad Gita वाले सीन पर भी अपनी राय रखी है। आइए आपको बताते हैं कि उन्होंने क्या कहा। वो कहती है, दोस्तों, मैं film oppenheimer देखकर आ रही हूँ। ये एक फिजिसिस्ट की कहानी है जो वर्ल्ड वॉर टू में अमेरिका के लिए परमाणु के लिए बम बनाते हैं। मेरा पसंदीदा पार्ट Bhagavad Gita और भगवान विष्णु का रेफरेंस है, जब वो अपने अंदर के विष्णु को चैलेंज करते हैं। उन्होंने लोगों से film को देखने की अपील तक की है। इसके साथ ही कंगना ने Bhagavad Gita वाले विवाद पर भी अपनी राय दी। एक यूजर ने उनसे पूछा कि वो Bhagavad Gita वाले सीन पर क्या कहना चाहेंगी, क्या वो इंटेंशनल नहीं लगता? इस पर एक्ट्रेस ने कहा कि भक्ति दिखाने का हर किसी का अपना तरीका होता है। जूइश इंसान होने के नाते वो हिंदू देवी देवताओं को वो भक्ति भाव के साथ नहीं देखेंगे, लेकिन film में अगर उन्हें किसी के डिवोशन में देखा गया है तो वो भगवान विष्णु है। ये रॉ फॉर्म में भक्ति का एक तरीका है। इस सीन को वीडियो में भी कंगना ने अपना फेवरेट बताया है। एक्ट्रेस ने कहा कि film में फाइनल एक्सप्लोजन का जो सीन है और उसमें जो डायलॉग है, और अब मैं दुनिया का विनाशक हूँ। कंगना ने बताया कि ये सीन देखने के बाद उन्हें कुरुक्षेत्र की लड़ाई की याद आ गई, जब विष्णु भगवान विराट रूप लेकर अर्जुन के सामने आते हैं। कंगना कहती है कि वो film देख के मंत्रमुग्ध हो गई थी।